नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। हर हफ्ते की तरह इस बार फिर हेलो डॉक्टर में एक खास डॉक्टर से मुलाकात होगी। आपने किडनी ट्रांसप्लांट के बारे में जाना, कैंसर के बारे में जाना, रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में जाना, लेकिन आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे जिस पर शायद अब भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बात नहीं करना चाहते। जी हाँ, मनोचिकित्सक यानी कि साइकेट्रिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर पंकज वर्मा, जो कि सीनियर साइकेट्रिस्ट हैं, सेक्सोलॉजिस्ट हैं और निम्हांस से इन्होंने एमबीबीएस किया है। बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
Sir, सबसे पहला सवाल, मनोचिकित्सक हम नाम सुनते हैं तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो डर जाते हैं कि हमें पागल घोषित करने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ, ये देखिए बहुत स्टिग्मा है पब्लिक में, कॉमन पब्लिक में। पुराने टाइम से यही रहा है कि जैसे किसी को अगर साइकोलॉजिकल इशू हुए तो हमें फिजिकल हेल्थ की तो काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, बट जहाँ बात मानसिक स्वास्थ्य की आती है तो लोगों में उतनी जागरूकता नहीं है।
हम्म।
जब कोई मेंटल हेल्थ इशू होता है तो लोग उसको पुअरली समझते हैं, अच्छे से नहीं समझ पाते।
जी।
और क्योंकि जनरल पब्लिक में ये परसेप्शन है कि अगर इसको कुछ मानसिक कोई परेशानी हुई है तो ये कहीं एग्रेसिव हो सकता है, इसकी डिसीजन मेकिंग जो एबिलिटी है वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो गई है, लोग उस पर भरोसा नहीं करते हैं कि ये पता नहीं किस तरह एकदम से कुछ ऐसा बिहेव ना करने लगे जो दूसरे लोगों के लिए नुकसानदायक हो सकता है।
जी। हम्म।
तो वो पुरानी चीज़ें हैं, वो उन्हीं परसेप्शन को लेते हुए लोग अभी तक चलते आ रहे हैं। लेकिन उनको ये समझने की ज़रूरत है कि मानसिक स्वास्थ्य उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि आपका शारीरिक स्वास्थ्य है। और सारी मानसिक स्वास्थ्य की दिक्कतें भी एक जैसी नहीं होती। हम देखते हैं कि कुछ लोग जिसे हम कहते हैं कि साइकोटिक डिसऑर्डर होते हैं, जिसे लूजली आम भाषा में बोल देते हैं कि पागलपन का दौरा आ गया है।
हम्म। हम्म।
कुछ लोग एकदम से इस तरह बिहेव करने लगते हैं कि गुस्सा करना, कुछ पत्थर फेंकने लगना, दूसरे लोगों पे शक करने लगना, एग्रेसिव होने लगना, वो बहुत ही गंभीर तरह की मानसिक दिक्कतें हैं। लेकिन डे टू डे लाइफ में आम आम जो आदमी की ज़िंदगी है, डे टू डे लाइफ में जो वो काम करते हैं, उनको भी स्ट्रेस, एंजाइटी, नींद की प्रॉब्लम्स ये बहुत कॉमनली होती हैं।
हम्म। जी, जी।
तो अब लोग उन उन दिक्कतों को लेकर भी सामने आने लगे हैं।
बिल्कुल, इसके अलावा भी आपने ज़िक्र किया कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं, पत्थर फेंकना, चिल्लाना, चीज़ें तोड़ना, ये कितना अलग हो जाता है अ, depression से?
हम्म,
क्योंकि आजकल हम देख रहे हैं, आपने अभी ज़िक्र किया कि एंजाइटी प्रॉब्लम हो रही है, पैनिक अटैक्स लोगों को आ रहे हैं, लोग समझ नहीं पाते, उन्हें लगता है कि ठीक है वो थोड़ी देर बाद नॉर्मल हो जाएगा, लेकिन जैसे जैसे दिन बढ़ते रहते हैं समस्या बहुत गंभीर हो जाती है और एट द एंड होता है कि लोग इतना depression में चले जाते हैं कि वो ऐसा गंभीर कदम उठा लेते हैं कि फिर बाद में उसके पछताने के अलावा कुछ होता नहीं है।
हम्म, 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 हम्म। जी जी जी। तो देखिए, शुरू में अगर दिक्कतें शुरुआत होती हैं तो आसपास के लोग समझने लगते हैं कि उनके व्यवहार में कुछ बदलाव आने लगे हैं।
जी। हम्म।
हो सकता है वो उतना अच्छा इंटरेक्शन करना, बातचीत करना कम कर दें, लोग अपने साथ के लोगों से थोड़ा अलग थलग रहने लगे।
हम्म।
उनके व्यवहार में आप और परिवर्तन देख सकते हैं कि हो सकता है उनको भूख की, नींद की दिक्कतें शुरू होने लगें।
जी।
उनके व्यवहार में एकदम से अगर कोई बदलाव आने लगे कि एकदम से उन्होंने अपने आप को विड्रॉ कर लिया, लोगों से अलग कर लिया, उनके काम में बहुत ड्रास्टिक आपको गिरावट दिखाई देने लगे, तो आसपास के लोगों को समझना चाहिए कि हो सकता है वो किसी मानसिक दिक्कत से गुजर रहे हों और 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 <clears throat> उस उस वक्त उनको हो सकता है कि मदद की ज़रूरत हो।
हम्म। गुजर रहे हैं, बिल्कुल। हम्म। मानसिक बीमारियां कितने प्रकार की हो सकती हैं और इसका जो लेवल है वो कितना ज़्यादा बढ़ सकता है?
हम्म।
क्योंकि देखिए ऑफिस के काम में स्ट्रेस होना, उसके बाद स्ट्रेस धीरे-धीरे आप उसमें ढलते जाते हैं, फिर आप depression में चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
ना तो आपको कलीग को पता चल पाता है, ना आपके फ्रेंड्स को पता चल पाता है, फैमिली में आपको पता नहीं चल पाता। सब लोग यही सोचते हैं कि काम का प्रेशर है, शायद इसी वजह से इंसान जो है थोड़ा सा स्ट्रेस है, लेकिन बाद में वो चीज़ें बहुत गंभीर हो जाती हैं।
हम्म। हम्म।
आपके पास बहुत सारे ऐसे लोग आए होंगे इलाज कराने के लिए, तो उनको अ, कैसा फीडबैक रहा उनका और आज उनकी लाइफ कैसी है?
जी। जी, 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 जी। हम्म। जी, जी। तो देखिए, जैसे आपने पहले पूछा कि मानसिक दिक्कतें कितने तरह की हो सकती हैं, हम ब्रॉडली उनको दो तरह की दिक्कत दिक्कतों में क्लासीफाई करते हैं।
हम्म। जी।
एक मेजर मेंटल डिसऑर्डर, जैसे मैंने बताया कि बहुत गंभीर तरह के जो मानसिक दिक्कतें हैं, उसमें साइकोटिक डिसऑर्डर्स हो गए, जिसमें मुख्यतः सीजोफ्रेनिया नाम की बीमारी देखी जाती है, जिसमें इंसान एक ऐसी दुनिया में रहने लगते हैं जिसका वास्तविकता से कुछ लेना देना नहीं होता।
हम्म। हम्म।
शक का होना, डर लगना, इस तरह की चीज़ें महसूस करना जो दूसरे लोगों को नहीं महसूस होती हों, कुछ आवाज़ें सुनाई देना, अकेले में आप बैठे हैं तो जो उसका उसका कोई आवाज़ का कोई ओरिजिन नहीं मिलता, इस तरह के शक होना जो जो सच नहीं है।
जी। हम्म।
तो ये इसके अलावा जैसे बायपोलर डिसऑर्डर है, उसके अलावा जैसे ओसीडी की बीमारी है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, जो एक तरह से हम आम भाषा में वहम की बीमारी बोलते हैं, लोग बार बार हाथ धोते रहते हैं, बार बार चीज़ें चेक करते रहते हैं।
हम्म। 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 जी, जी, जी। हम्म।
तो ये ये सब काफ़ी गंभीर तरह की दिक्कतें हो सकती हैं। माइनर मेंटल डिसऑर्डर्स में जो जो चीज़ें हम देखते हैं, जैसे माइल्ड तरह की घबराहट की दिक्कतें, एंग्जाइटी प्रॉब्लम्स, माइल्ड depression, जो अवसाद की दिक्कत, जो एकदम से एकदम से मन ख़राब होने लग जाना, काम में मन ना लगना, एनर्जी कम रहने लगना, तो नींद की दिक्कतें हैं।
हम्म। हम्म। प्रॉब्लम्स। हम्म। जी।
तो तो ये ये थोड़े माइनर कम गंभीरता वाली दिक्कतें हैं।
ओसीडी का जिक्र किया आपने। ओसीडी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें नहीं पता है।
हम्म।
अर्बन एरियाज में तो फिर भी लोगों को नॉलेज है, लेकिन रूरल एरियाज में लोग कहते हैं कि अ, ये कौन सी बीमारी है, ये है क्या, लोग पागल समझने लगते हैं कि भाई ये हाथ बार बार क्यों धो रहा है।
जी, जी। हम्म। हाँ। जी, जी, जी।
हाइजीन आप बहुत ज़्यादा रहने लग जाते हैं, मतलब ओवर आप करने लग जाते हैं।
जी। हम्म।
क्या एक साइकेट्रिस्ट इस चीज़ को ठीक कर सकता है और इस चीज़ से निकलने में साइकेट्रिस्ट कैसे अपने पेशेंट की मदद करता है?
हम्म। जी, जी। देखिए, ओसीडी एक बहुत ही गंभीर तरह की समस्या है, मानसिक समस्या है।
हम्म।
O C D obsessive compulsive disorder. तो इस इस बीमारी में क्या होता है कि इंसान को एक ही तरह के बार बार रिपीटेड थॉट्स आने लगते हैं।
जी। हम्म।
जैसे उसको बार बार लगेगा कि उसके अगर हाथ साफ हैं, उसके आसपास की चीज़ें भी साफ हैं, तो भी उसको बार बार लगेगा कि शायद कहीं कुछ गंदा है, शायद अभी भी पूरी तरह साफ नहीं हुआ।
हम्म। जी।
और फिर वो क्या करते हैं, उसको उनको बेचैनी होने लगती है सोच सोच के कि अभी तो गंदा है सब कुछ।
हम्म।
उनको बार बार जाके उनको साफ करना पड़ेगा, धोना पड़ेगा। ये लोग बार बार हाथ धोने लगते हैं, बार बार सफाई करने लगते हैं और काफ़ी टाइम लग जाता है।
हम्म। जी, जी।
जैसे आपने बिल्कुल ठीक कहा कि शहरों में तो फिर भी अवेयरनेस की वजह से लोग समझने लगते हैं कि शायद ये प्रॉब्लम है।
हम्म।
थोड़े रूरल एरियाज़ में, गाँव में उनको लगता है कि ये अपने आप को कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहे, क्योंकि देखिए मानसिक स्वास्थ्य में क्या है कि आपको फिजिकली आप बिल्कुल ठीक दिखते हो सामने वाले इंसान को, उसको लगता है प्रॉब्लम क्या है इसको, ये चाह के कंट्रोल कर सकता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो तो वो बड़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन होती है फैमिली के लिए भी, और कई बार तो सालों लग जाते हैं समझने में।
और कई बार हम नहीं समझ पाते कि सामने वाले को क्या परेशानी हो रही है।
हम्म।
हमने कोविड काल देखा, वो हमारे लिए वर्स्ट एक चीज़ थी जो पूरी दुनिया ने देखी।
हम्म।
भारत में भी बहुत लोग इस समय पे depression में चले गए, स्ट्रेस में रहने लगे, वो नहीं समझ पाए।
हम्म।
बहुत सारे लोगों को कोविड हुआ, वो रिकवर हुए, लेकिन फिर भी उन चीज़ों से नहीं निकल पाए हैं।
हम्म।
depression एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा इस पर अब बात होने लगी है, पहले नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब लोग समझने लगे कि हाँ depression एक प्रॉब्लम है, एक बीमारी है जिससे लोगों को निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो depression में जब आप आते हैं, कौन सा ऐसा स्टेज है जब हमें मनोचिकित्सक से मिलना मिलना चाहिए कि अब बहुत हो गया, अब आपको मिलना चाहिए, अब क्योंकि जो पानी है वो सर से ऊपर हो चुका है।
हम्म। जी, तो देखिए मैं ये बताना चाहूँगा कि depression बहुत कॉमन है।
हम्म।
हम में से सब लोग कभी ना कभी ऐसे दिनों से गुजरे होंगे जब हमारा मन अच्छा नहीं था, हमारा शायद काम करने का मन नहीं कर रहा था, हम बड़ा थके हुए फील कर रहे थे।
जी।
ये ये एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन तक किसी के साथ भी हो सकता है।
हम्म, यानी अगर आप कंटिन्यू दो हफ्ते तक इन सब चीज़ों से जूझ रहे हैं, ये स्टेज हो गई आपकी फर्स्ट स्टेज, तो आपको मिलना चाहिए डॉक्टर से।
हाँ। हाँ, हाँ। जी, जी। कई बार ऐसा भी होता है, ये ये तो एक एक उसकी डेफिनेशन है।
हम्म। हम्म।
कई बार ऐसा भी होता है कि इतनी गंभीरता होती है दिक्कतों की कि आप चार दिन में ही इतना, चार या पाँच दिन मतलब दो हफ्ते से कम में इतना बुरा फील कर रहे हैं, तो तब आपको ऐसा वेट नहीं करना है कि दो हफ्ते तक वेट करेंगे।
हम्म।
तब तब हमें उनके सिम्टम्स की गंभीरता को भी देखना होता है।
जी। अच्छा, हमारा वेदर और हमारा नेचर कितना ज़्यादा हमें सपोर्ट करता है इन सब चीज़ों से निकलने के लिए, depression, स्ट्रेस से?
हम्म। जी, जी, ये बड़ा अच्छा सवाल पूछा आपने। अ, एक एंटिटी होती है seasonal affective disorder.
हम्म।
Seasonal affective disorder क्या है कि ये ये रिसर्च ने भी पाया है कि बदलते हुए मौसम के साथ इंसान के मूड में भी चेंजेस आते हैं।
जी।
हमें देखने को मिलता है कि जब जब सर्दियाँ आने लगती हैं, धूप की कमी होने लगती है, दिन छोटे होने लगते हैं और दिन में भी ऐसा होगा कि पूरे दिन धूप नहीं निकली, तो बड़ा ग्लूमी सा एनवायरनमेंट होता है।
हम्म। हम्म।
उस टाइम पे हम देखते हैं कि depression थोड़ा सा बढ़ने लगा है, कुछ लोगों में depression के लक्षण वापस आने लगे हैं।
जी।
जैसे ही मौसम चेंज होगा, गर्मियाँ आने लगेंगी, जैसा अभी हम देख रहे हैं आजकल के टाइम में, धीरे धीरे धूप बढ़ेगी, दिन क्लियर होने लगेंगे, पूरे दिन धूप रहेगी, दिन बड़े होने लगेंगे, तो लोगों के ना थोड़े से मूड चेंज होने लगते हैं, बेटरमेंट की तरफ आने लगते हैं।
हम्म।
तो ये सीजन का भी इस पर अफेक्ट पड़ता है।
डॉक्टर, इसके अलावा आज की फास्ट लाइफ में जो हमारे यंगस्टर्स जी रहे हैं, पैचअप ब्रेकअप्स बहुत होते रहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
बहुत लोग इस चीज़ को सीरियस लेते हैं, बहुत लोग लेट इट गो कर देते हैं, लेकिन जो सीरियस लेते हैं वो depression में चले जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
वो इतना स्ट्रेस ले लेते हैं, उनके लिए ज़िंदगी ऐसी हो जाती है कि सामने वाला इंसान वो ही था जो कुछ था, वो चला गया तो हमारी लाइफ कुछ नहीं है।
हम्म,
कई बार दोस्त कोशिश करते हैं निकालने की, लेकिन नहीं हो पाता।
हम्म, हम्म,
एट द एंड वो सुसाइड कमिट कर लेते हैं।
हम्म,
इसको लेकर एक साइकेट्रिस्ट के तौर पर आप क्या कहना चाहेंगे कि ऐसे बहुत सारे लोग आपसे मिले भी होंगे?
जी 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 जी। देखिए, एक so break of romantic relationship, ये भी एक तरह की स्ट्रेस है।
हम्म।
जैसे कि बहुत और भी स्ट्रेसेस हो सकती हैं लाइफ में, जैसे आपकी जॉब चले जाना, कोई फाइनेंशियल लॉस हो जाना, उसी उसी तरह ही कोई ब्रेक ऑफ रोमांटिक रिलेशनशिप, किसी किसी से आप किसी को चाहते थे, आप ब्रेकअप हो गया उससे, तो जो इमोशनल बॉन्डिंग थी वो जब भी ब्रेक होती है तो एक स्ट्रेस जनरेट होती है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी।
अब कुछ लोगों के लिए वो बड़ा डिफिकल्ट होता है उसको हैंडल करना। कुछ लोग, क्योंकि उनकी पर्सनैलिटी इस तरह की होती है कि वो जल्दी निकल पाते हैं उन दिक्कतों से, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है।
हम्म।
ऐसे में अगर दिक्कतें बहुत ज़्यादा बढ़ने लगें, उनको उनके साथ वालों को ये देखने की ज़रूरत है कि बहुत ज़्यादा वो उदास रहने लगें, अपने आप को बिल्कुल अलग कर लें, उनका काम बहुत अफेक्ट होने लगे, उनके व्यवहार में बहुत ज़्यादा बदलाव आने लगे।
हम्म। लेकिन आज की लाइफ में लोग अपनी लाइफ में इतना बिजी हैं कि सामने वाले के घर में या आपके बगल में जो आपका कलीग काम कर रहा है या आपका दोस्त है, क्या कर रहा है लाइफ में पता ही नहीं चल पाता।
हाँ, ये भी एक एक आ, आजकल की जी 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 ये ये कई बार, जैसे कई बार ये भी देखने को मिलता है कि स्टूडेंट्स सुसाइड कर लेते हैं एग्ज़ाम प्रेशर के चलते, या उनको जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स था वो नहीं आए, तो उसके चलते वो ऐसा कदम उठा लेते हैं।
क्या हमें एक सोशल अवेयरनेस की ज़रूरत है? हम्म। जी, जी। हम्म।
तो उसमें भी हम यही देखते हैं कि उनके आसपास का जो एनवायरनमेंट है, आसपास उनका सोशल सर्कल है, वो कहीं ना कहीं उनको जल्दी आइडेंटिफाई कर सकता है, उनके उनके व्यवहार में जो बदलाव आए हैं उनको जल्दी पकड़ सकते हैं वो, क्योंकि वो रेगुलरली टच में है।
हम्म।
तो इसी तरह फैमिली मेम्बर्स को, फ्रेंड्स को ये ध्यान देना पड़ेगा कि उनके सर्कल में कोई ऐसा तो नहीं है जिसके जिसके जी जी।
बिल्कुल, सोशल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे एडिक्शन पे भी बात करेंगे और आप सेक्सोलॉजिस्ट हैं तो उस पर भी हम बात ज़रूर करेंगे। फिलहाल एक बहुत छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए हेलो डॉक्टर। गोंद स्याह, जोड़ों के दर्द का प्राकृतिक इलाज।
गोंद मोरिंगा, चमकती त्वचा और सुंदर घने बालों का राज। तो एक बार फिर आप सभी का बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं हेलो डॉक्टर। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर पंकज वर्मा, जो कि साइकेट्रिस्ट हैं। बहुत सारी बातें हमने पहले भी की, लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो अभी करना बाकी है। सर, हमने बात की कि depression कैसे होता है, इससे हम कैसे निकल सकते हैं। अब उन बच्चों के बारे में भी बात कर लेते हैं जो नाबालिग हैं, 10 साल के, 11 साल के, 13 साल के, जो कि मेंटली प्रेशर झेल रहे हैं, क्योंकि हमारी जो पढ़ाई है वो पूरी तरह से ऑनलाइन हो चुकी है, स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा बच्चे दे रहे हैं, मोबाइल कितना इफेक्ट डाल रहा है, क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी ना होकर मेंटली एक्टिविटी ज़्यादा हो रही है बच्चों की, तो ये कितना ज़्यादा इफेक्ट डालता है उनकी मेंटल हेल्थ पर?
हम्म। देखिए, को, कोविड में स्कूल्स बंद हो गए थे, तो कोविड में ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हुई।
जी।
उससे पहले बच्चों का स्क्रीन टाइम था वो रेगुलेट कर पाना ईजी था पेरेंट्स के लिए, बट कोविड के टाइम पे क्योंकि क्लासेस ऑनलाइन हो रही हैं, सारे एकेडमिक्स ऑनलाइन हो रहे हैं, तो वो डिफ्रेंशिएशन करना बड़ा डिफिकल्ट हो गया।
हम्म। जी। हम्म।
पेरेंट्स को लगता था कि अभी क्लास अटेंड ही कर रहा है बच्चा, फ़ोन पे है तो शायद पढ़ाई कर रहा होगा, तो तो वो पता ही नहीं चलता था कि उनका स्क्रीन टाइम कितना ज़्यादा इंक्रीज हो गया है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
टेक्निकली हम ये बोलते हैं कि नॉन वर्क रिलेटेड, मतलब बिना किसी काम से रिलेटेड अगर स्क्रीन पे 24 घंटे में 3 घंटे से ज़्यादा अगर यूज़ करते हैं तो प्रॉब्लमेटिक यूज़ है वो, आपको कहीं ना कहीं उसको उसको एड्रेस करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। जी जी। इसके अलावा बात हम एडिक्शन पे भी करते हैं। एडिक्शन, किसी भी चीज़ की लत।
जी। हम्म,
जब आप depression में होते हैं, स्ट्रेस होते हैं, तो आप सबसे पहले जो नेगेटिव पॉइंट जाता है आपका ये कि आप किसी नशे के आदी हो जाते हैं, या तो आप स्मोकिंग करना शुरू कर देते हैं या आप अल्कोहल इनटेक करते हैं।
हम्म, हम्म,
ये कितना ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है, क्योंकि एज अ साइकेट्रिस्ट आप यही अ, लोगों को बोलते हैं कि आप नशे से दूर रहिए।
हम्म, हम्म, जी।
आपके पास बहुत सारे ऐसे लोग आते होंगे जो कि depression की वजह से नशे के आदी हो जाते हैं, तो इ- इस लत को कैसे छुड़वाया जा सकता है और कितने सेशन होंगे कि अब इंसान इन सब चीज़ों से बाहर निकले?
हम्म, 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 जी। एडिक्शन बहुत बड़ी प्रॉब्लम है अपनी कंट्री में, धीरे धीरे बढ़ती भी जा रही है।
हम्म।
और देखिए, अल्कोहल और टोबैको तो ऐसी चीज़ें हैं जो लीगली अलाउ अलाउड हैं, आप आप आप, आप कहीं से भी खरीद सकते हैं, आप यूज़ कर सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
टोबैको तो ऐसा है जहां आप कहीं भी, आप गली नुक्कड़ पे कहीं पे भी आप खरीद के यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
और ये टोबैको है, ये सबसे ज़्यादा एडिक्टिव पोटेंशियल वाले सब्सटेंस में से एक है कि जहाँ पे अगर 10 लोग एक बार यूज़ करेंगे टोबैको, तो 10 में से 3 लोगों की पूरी संभावना है कि वो ज़िंदगी भर के लिए उस पर डिपेंडेंट हो जाएंगे, आदी हो जाएंगे।
हम्म। जी। डिपेंडेंट हो जाए। हम्म।
इसी तरह अल्कोहल का भी डिपेंडेंस बहुत कॉमन है। और उसके अलावा फिर ओपियोइड्स हैं, हेरोइन, कैनबिस है, लोग गांजा या मैरिजुआना यूज़ करते हैं, तो ये भी बड़े कॉमन है और आजकल स्टूडेंट्स में बहुत कॉमन हो गए हैं।
हम्म। हम्म। और बिल्कुल इसके अलावा अगर हम दिल्ली की बात करें या ऐसे अ, महानगरों की बात करें, वहाँ पे गांजा बहुत इजीली अवेलेबल है।
हम्म, जी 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 जी, और ये बहुत इजीली अवेलेबल है और और बहुत सारे लोग अपनी एक्सप्लेनेशन जनरेट कर लेते हैं उनके लिए, क्योंकि कुछ कंट्रीज हैं जहाँ पे मेडिसिनल यूज़ के लिए अलाउड है, तो तो उनके उनके रीजनिंग ये होते हैं कि ये तो इतनी ख़राब चीज़ होती है तो ये वहाँ पे क्यों लीगली अलाउड होता, तो हम ये हमें बेनिफिशियल है, हमारे लिए हमें फ़ायदा कर रहा है, लेकिन उनको ये समझने की ज़रूरत है कि इंडिविजुअली वो उनको कैसे अफेक्ट कर रहा है।
हम्म। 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 जी। हम्म। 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 हमारा जो लाइफस्टाइल है वो आज के टाइम पर कितना फास्ट है, फास्ट फूड की तरफ हम बढ़ रहे हैं, हेल्दी डाइट नहीं ले रहे हैं, तो मेंटल हेल्थ पर लाइफस्टाइल कितना इफेक्ट डाल रहा है, उससे निकलने के लिए क्या रास्ते हमारे पास हैं?
हम्म, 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 बहुत इम्पोर्टेंट ये एक टॉपिक है कि कि लाइफस्टाइल का बहुत बड़ा रोल है आपकी मेंटल हेल्थ में।
हम्म।
अगर आप अच्छे, हम हम बचाव के लिए भी यही कहते हैं कि आप आप लोग जब पूछते हैं कि आप हम अच्छी अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को कैसे प्राप्त करें, तो उसमें उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें यही होती हैं कि आप एक रूटीन फॉलो करें।
जी। हम्म। हम्म।
उसमें उसमें एक्सरसाइज का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, हेल्दी ईटिंग का बहुत बड़ा रोल है। आप आप सोशल इंटरेक्शंस कर रहे हैं, आप लोगों से मिल रहे हैं, आप आपका एक फ्रेंड सर्कल है, आप रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, इस, इसका बचाव में बहुत बड़ा रोल है।
हम्म।
तो तो लोगों को समझना चाहिए कि एक्सरसाइज, अच्छी डाइट और उनका सोशल सर्कल से इंटरेक्शन करना, ये बहुत ज़रूरी है अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए।
हम्म। एकांत एक ऐसा शब्द है जिसे लोग पहले समझते थे कि बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन आज अगर आप एकांत में रहना शुरू कर देते हैं तो फिर वो आपके मेंटल हेल्थ पर बहुत फ़र्क डालता है।
हम्म, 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 जी।
डार्कनेस में आप रहना शुरू कर देते हैं। आज की लाइफ में हम देख रहे हैं यंगस्टर्स को रोशनी में रहना पसंद नहीं है, उन्हें डार्क डार्कनेस में रहना ज़्यादा पसंद है।
हम्म, हम्म, हम्म,
एकांत, मोबाइल दे दो, लैपटॉप दे दो, वो पूरा दिन निकाल देंगे वेब सीरीज़ पर, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, इन सब चीज़ों पर।
हम्म।
ये कितना हमारी मेंटल हेल्थ पर असर डाल रहा है?
देखिए, जो फिर यही चीज़ें एक स्क्रीन टाइम की तरफ हम हमें लेके जाती हैं कि जो बढ़ा हुआ स्क्रीन टाइम है, जब आप स्क्रीन पर बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे तो क्या होगा कि आप वो आपकी नींद को अफेक्ट करने लगेगा।
हम्म। जी। हम्म। जी।
आप अपने स्लीपिंग आवर्स हैं वो रिड्यूस करेंगे, रात को आप लंबे टाइम तक आप स्क्रीन देख रहे हैं, वो चाहे कोई ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हों, सोशल मीडिया आप यूज़ कर रहे हो, और वो आपके रूटीन को अफेक्ट करेगा।
हम्म। हम्म।
हमारा भी एक बायोलॉजिकल सर्केडियन रिदम होता है, बॉडी क्लॉक होती है एक, तो हम किस टाइम पे सो रहे हैं, किस टाइम पे उठ रहे हैं, हम क्या एक्टिविटी कर रहे हैं पूरे दिन, उसके अगर वो हम एक रूटीन में करें तो हम एक्टिव रहेंगे, हम मेंटली एंड फिजिकली हेल्दी रहेंगे।
हम्म।
अदरवाइज आपको लाइफस्टाइल डिजीजेज और मेंटल इश्यूज घेर लेंगे।
तो एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, योगा बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ में, हेल्दी डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म, जी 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 जी।
जो पेशेंट आपके पास आते हैं, क्या उतने अवेयर हैं वो?
हम्म।
उनके पेरेंट्स का क्या रोल होता है?
हम्म। तो जैसे बच्चे आते हैं तो बच्चों बच्चों के लिए तो पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है।
हम्म।
बच्चे एक्चुअली अपना मोस्ट ऑफ द टाइम है वो दो तीन तरह की सेटिंग में ही गुजारते हैं।
हम्म।
एक घर की सेटिंग में जहाँ पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है, एक उनके पीयर ग्रुप्स जिनके साथ वो खेलते हैं, जिसके साथ वो इंटरेक्ट करते हैं, और तीसरा एनवायरनमेंट है स्कूल का।
जी। हम्म। हम्म।
तो बच्चों के लिए बेसिकली ये तीन एनवायरनमेंट ही होते हैं, और जब भी उनको कोई दिक्कत होती है तो हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं कि इन तीन एनवायरनमेंट में कहीं कोई इशू तो नहीं चल रहा है। मोस्टली वो बहुत बार ऐसा मिलता है कि पेरेंटिंग से रिलेटेड, घर के एनवायरनमेंट से रिलेटेड कुछ दिक्कतें होती हैं जो बच्चों को अफेक्ट कर रही होती हैं।
हम्म। बिल्कुल। इसके अलावा सेक्सोलॉजी, सेक्सोलॉजिस्ट भी हैं आप, तो इसको हम किस तरह से समझ सकते हैं?
जी।
क्योंकि ये भी एक प्रॉब्लम है जब आप मेंटल हेल्थ आपको इफेक्ट करती है, इस प्रॉब्लम की वजह से आप depression में भी जा सकते हैं, आप स्ट्रेस में भी जा सकते हैं, आपकी लव लाइफ या मैरिज लाइफ बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो सकती है।
हम्म, हम्म, जी जी जी। देखिए, जो सेक्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है लाइफ का।
हम्म।
इसको लेके एक टैबू है इस पे बात करने के लिए, इस बचते हैं लोग, बात नहीं करते हैं, डरते हैं, शर्म शर्म महसूस करते हैं वो।
लोग बचते हैं, डरते हैं, शर्माते हैं, बिल्कुल।
बट ये जिस तरह हमारे बाकी फंक्शन है बॉडी के, ये भी वैसे एक बहुत महत्वपूर्ण फंक्शन है।
हम्म। बिल्कुल।
बॉडी के बे, जो बेसिक बायोलॉजिकल फंक्शन है, जैसे भूख लगना, नींद आना, उसी तरह सेक्स भी एक बायोलॉजिकल फंक्शन है।
जी। हम्म।
आप आपका मोशन पास होना, पेट साफ होना, तो ये बेसिक बायोलॉजिकल फंक्शन है। ये ये दर्शाते हैं कि जब आपका मन ठीक होगा तो ये सारी चीज़ें ठीक रहेंगी।
बिल्कुल।
जैसे ही आप स्ट्रेस में आने लगेंगे, मानसिक स्वास्थ्य आपका अफेक्ट होने लगेगा, तो हो सकता है आपकी नींद खराब होने लगे, हो सकता है आपकी भूख कम हो जाए या बहुत बढ़ जाए।
हम्म। क्या आपके पास कोई ऐसे पेशेंट आते हैं जो कि इस अ, मतलब स्ट्रेस से गुजर रहे हो और उनकी जो सेक्स लाइफ है वो अच्छी ना चल रही हो, तो आप कैसे उनको रिकमेंड करते हैं कि क्या करना चाहिए आपको?
हम्म, हम्म। जी जी जी। बहुत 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 कॉमनली इस तरह के पेशेंट्स आते हैं कि जिनको स्ट्रेस की वजह से या उनको मानसिक कोई दिक्कत है उसकी वजह से सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होती हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम आइडेंटिफाई करते हैं कि वो उसका रूट कॉज क्या है, किस वजह से वो दिक्कत हो रही है, उसको उसको हम इवेल्युएट करते हैं और देखते हैं कि उसका रूट कॉज क्या है, कहाँ से वो दिक्कत स्टार्ट हुई है, और फिर वो दिक्कत उन पे काम करते हैं तो वो दिक्कतें दूर होने लगती हैं, वो ठीक होने लगते हैं।
हम्म। हम्म। अब तक आपने कितने ऐसे पेशेंट हैं जिनको ठीक किया है, जो आते हैं बाद में आपसे मुलाकात भी करते हैं और कितना चेंज उनमें फिर दिखाई देता है?
ना, ये कॉमनली हम लोगों के मन में धारणा है कि ये इस तरह की प्रॉब्लम्स है जो शायद ठीक नहीं होंगी, और इसी के चलते लोग ट्रीटमेंट भी नहीं सीख करते हैं।
हम्म। हम्म।
उनको लगता है कि हम जाएंगे पता नहीं किस तरह का क्या ट्रीटमेंट होगा। कुछ लोगों को लगता है हम दवाइयों पे डिपेंडेंट हो जाएंगे, कुछ लोगों को लगता है कि ये दवाइयाँ पता नहीं मेरे दिमाग को तो अफेक्ट नहीं करेंगी, मुझे कुछ और कोई दिक्कत तो नहीं हो जाएगी, कहीं मुझे साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं होंगे।
जी, जी। हम्म। जी।
तो बहुत सारी धारणाएं हैं लोगों के मन में, कई बार वो उसके चलते भी ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं। मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस तरह की कोई दिक्कतें नहीं हैं।
हम्म।
आप आपको अगर प्रॉब्लम है तो आपको डेफिनेटली डॉक्टर से मिलना चाहिए, साइकियाट्रिस्ट से मिलना चाहिए और हेल्प सीख करनी चाहिए।
लेकिन फिर मैं वही सवाल पूछूंगी कि अवेयरनेस की बहुत कमी है।
हम्म।
अर्बन एरियाज़ में है लेकिन रूरल एरियाज़ में अभी भी नहीं है।
हम्म,
इसके लिए हमें किस तरह के कदम उठाने चाहिए? देखिए, हम वीडियोस देखते हैं, बहुत सारे ऐसे वीडियोस होते हैं जो इन सब चीज़ों पर बात करते हैं।
हम्म, हम्म,
बहुत सारे गवर्नमेंट की तरफ से भी ऐसी क्लासेस होती हैं कि आपका मेंटल हेल्थ अच्छा हो, लेकिन अब भी अब भी अगर गांव देहात में या कस्बों में आप जाएंगे तो उन्हें नहीं पता कि मानसिक रोग भी कोई बीमारी होती है।
जी।
अगर किसी को कुछ दौरे आ रहे हैं, लोकल लैंग्वेज में यही कहते हैं कि दौरे पड़ रहे हैं, भूत बाधा है, अगर कोई मोमेंट, कोई लड़का या लड़की जिसके ऊपर भी ये प्रॉब्लम है, कोई मेंटल इशू है, वो हरकतें कर रहे हैं तो कहते हैं भूत बाधा है, ऊपरी कुछ है।
हम्म, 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 जी, जी, जी,
ये मिथ्स हैं, इनको हटाने के लिए हमें क्या करना चाहिए सोशली, मैं पूछना चाहती हूँ।
जी, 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 जी। तो उस उसके लिए भी जैसे बहुत सारे अवेयरनेस प्रोग्राम भी गवर्नमेंट चलाती है, डॉक्टर्स भी अपने लेवल पे बहुत सारे अवेयरनेस प्रोग्राम्स करते हैं, वो पब्लिक को जागरूक करने की कोशिश करते हैं।
जी। हम्म।
सोशल मीडिया का भी इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है।
हम्म।
जैसे सोशल मीडिया के कुछ हम हम ख़राब चीज़ों को देखते हैं, उसी तरह अच्छी कुछ अच्छे फ़ायदे भी हैं उसके, कि क्योंकि क्योंकि सोशल मीडिया एक ऐसी ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसको हर जगह यूज़ किया जा रहा है, तो उसके थ्रू भी बहुत सारे अवेयरनेस इंफॉर्मेशन जो है वो पहुंचाई जा रही है पब्लिक तक।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। ठीक है डॉक्टर, बस आखिर में दो सवाल। पहला तो ये कि सोशल मीडिया एक नेगेटिव इफेक्ट भी आप पर डालता है, पॉजिटिव भी डालता है, इसे हम कैसे समझें? और आखिर में आप सोशली क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे यंगस्टर्स को, क्योंकि यंगस्टर्स में बहुत प्रॉब्लम है ये ऐसी।
जी जी, तो मैं यही कहना चाहूँगा कि देखिए, क्योंकि बहुत फास्ट पेस्ड लाइफ हो गई है और बहुत सारा स्ट्रेस है, वर्क रिलेटेड, रिलेशनशिप रिलेटेड, आप डेली लाइफ में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज फेस कर रहे होते हैं, बहुत बार फाइनेंशियल इश्यूज होते हैं, तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स हों, आप अगर ऐसा महसूस कर रहे हैं तो कि आपके लिए वो ओवरवेलमिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा, एक तरह से कहते हैं कि अब अब पानी सर के ऊपर से निकलने लगा है, तो there is help, seek help.
जी। हम्म। जी।
आप बात कीजिए उसके बारे में, ओपन अप होइए, अपने आसपास के लोगों से बात करिए, आप हेल्प सीक करिए प्रोफेशनल्स से, आप आके साइकियाट्रिस्ट से मिल सकते हैं। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये दिक्कतें अगर आप रेगुलरली उनका ट्रीटमेंट कराते हैं तो लोग बहुत अच्छा महसूस करते हैं और एक बड़ी हैप्पी लाइफ लीड करते हैं।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर पंकज, बहुत ही सरल भाषा में आपने इस गंभीर मुद्दे पर बात की। मनोचिकित्सक हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने बहुत ही बढ़िया तरीके से इस टॉपिक पर बात की है। उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी, क्योंकि आज के दौर में हम देख रहे हैं कि ये जो मेंटल इश्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, लोग बात नहीं करते, तो ओपनली आपको सामने आना पड़ेगा, बात करनी होगी और मदद लेने में मुझे नहीं लगता या हमें नहीं लगता कि कोई भी परेशानी किसी को होनी चाहिए। उम्मीद है कि आगे भी हेलो डॉक्टर को आप पसंद करेंगे और देखना मत भूलिए हेलो डॉक्टर हर शुक्रवार रात आठ बजे।